लेने का श्रेय भी वो लेंगे। ये ये तो बड़ा बड़ा बहुत ही बड़ा विरोधाभास है। जब कानून आए थे तब भी वाह मोदी जी वाह मोदी जी हो रहा था, अब जब वापस ले गया गया तो thank you Modi ji thank you Modi ji हो रहा है। ये थोड़ी बात ना पची है ना समझ में आ रही है, और इसीलिए आज देश थोड़ा समझ ना पा रहा है मोदी जी का असल में बात क्या थी। संवेदनशीलता की बात आप कर रहे हैं सुधांशु जी, और यहाँ पर जो बाकी किसान नेता बैठे हुए थे वीरेंद्र सिंह जी, संवेदनशीलता की बात कर रहे हैं। 700 किसानों की शहादत हुई है, उनके परिवार आज पूछ रहे हैं कि काश ये पहले कर लिया होता तो हमारे बेटे, हमारे पति, हमारे लड़के, हमारे पिता शायद आज जीवित होते। आपने आप तो हर चीज अध्यादेश से कर देते हैं, लाइए अध्यादेश, करिए वापस कानून, लाइए एमएसपी एक कानूनी गारंटी। आप ईडी और सीबीआई के डायरेक्टर का टेन्योर तो ऑर्डिनेंस से बढ़ा देते हैं, इसमें विंटर सत्र का आ, बात होगी। और सुधांशु जी से मैं 10 सेकंड में एक बात कह के खत्म करना चाहती हूं अपनी बात। 17 राज्यों में आपकी सरकार है सुधांशु जी, एक जगह भी आपने दलित को मौका नहीं दिया। पंजाब में दलित मुख्यमंत्री एक बना, वो भी आपकी आंखों में चुभ रहा है। ये तो गलत बात है सुधांशु जी, ये तो बहुत विरोध दलित समुदाय के प्रति बात है। और जो किसान आंदोलन छोड़कर चले गए थे, भाग गए थे आंदोलन छोड़ के, वो आज बाकी किसानों को सर्टिफिकेट और नसीहत ना बांटे यहां पर। ये पाप है, ये घोर पाप है उन किसानों के लिए जिनको गाजर मूली की तरह से एक लड़के ने रौंदा और उसका पिता आज पुलिस के सैल्यूट ले रहा है। डीजीपी कॉन्फ्रेंस लखनऊ में सुधांशु जी भी अच्छी तरीके से जानते हैं, अमित शाह के साथ स्टेज साझा कर रहा है और डीजीपी और आईजीपी उस आदमी को सैल्यूट कर रहे हैं जिसके लड़के ने किसानों को अपनी गाड़ी की तरह रौंदा है और उसको बचाने का बहुत प्रयास किया गया, उसमें मीडिया ने भी कुछ भूमिका निभाई थी।
सुधांशु जी जवाब दीजिए Supriya Shrinate क्या। और सबसे बड़ी बात सुप्रिया, अध्यादेश की आप बात कर रही थी, अभी अध्यादेश से पहले अभी इसी महीने के अंत में तो शीतकालीन सत्र की बात हो रही है, तो ज्यादा दूर तो नहीं है। खैर सुधांशु जी जवाब दीजिए,
ईडी सीबीआई का भी वेट कर लेते ना, ईडी सीबीआई का भी वेट कर लेते,
देखिए आपने एक बात देखी होगी,
जवाब हाँ।
इसी महीने में तो था सेशन, काहे नहीं वेट कर लिया?
सुनिए
गजब बात कर दी आपने।
आप प्रीति जी, प्रीति जी आपने देखा सुप्रिया जी का वक्तव्य शुरू कहां से हुआ? इसका श्रेय भी मोदी जी लेंगे और उसका श्रेय भी मोदी जी लेंगे। ये श्रेय शब्द बार बार उन्हीं के मुखारविंद से क्यों उद्धृत हो रहा है? ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि उनके मन का सारा भाव श्रेय के इर्द गिर्द ही घूम रहा है।
आपने कहा ना संवेदनशीलता से, बड़े हृदय से, पता नहीं आप क्या क्या कह रहे थे, क्यों नहीं आप कहते हैं?
इसीलिए मैंने कहा, मैंने तो नहीं कहा, मैंने संवेदनशीलता कहा, आपने श्रेय कहा, हमने संवेदनशीलता कहा, हमने संवेदना कहा, हमने किसान के प्रति सम्मान कहा, आपने पहले भी श्रेय कहा।
सारा देश समझ रहा है सुधांशु जी, आप जानते हैं। अरे राजनाथ सिंह जी और सत्यपाल मलिक जी सब यही कहते थे गलत हो रहा है किसानों के साथ।
हाँ, समझने की बात है। अरे भाई, अरे भाई, सबको पता है, सारा
राजनाथ सिंह जी नहीं कहते थे किसानों के साथ गलत हो रहा
सुप्रिया जी
देश समझ रहा है।
है, कहते थे ना।
आपके बीच में सुधांशु जी
आप
बिल्कुल आपने जो असली
नहीं
आज यहां पर
बात कही,
बोले तो प्लीज आप भी
आकर उल्टी बात क्यों
देखिए सारा
ना बोले।
कर रहे हैं?
देश देख भी रहा है कि किस ढंग से आप
सुधांशु जी
मैंने तो राजनाथ सिंह जी की बात याद दिलाई ना।
बीच बीच में बार बार में बोल रही हैं, ये भी सारा देश देख रहा है।
सारा देश यह भी देख रहा है कि मैंने जो प्रश्न पूछा था, आज आप कह दीजिए कि तीनों राज्यों के जो एक्ट हैं, चलिए अब मंडी होना जरूरी है तो मैं फिर कह रहा हूं, केरल में मंडी आप कब वापस करने जा रहे हैं?
नहीं नहीं, आप बोलिए आप बोलिए आप बोलिए आप बोलिए। हाँ, मैं उसका जवाब दे सकती हूँ, मैं उसका जवाब दे सकती हूँ,
कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग काला कानून है तो महाराष्ट्र में कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कब रिपील होने जा रही है? और अगर सब में मंडी की जरूरत है तो पंजाब में जहां पर यह भी प्रावधान है कि पांच साल तक जेल हो सकती है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का उल्लंघन करने पे किसान को, और फल और सब्जी में मंडी कब लाने जा रहे हैं?
मैं बता देती हूँ आपको,
सुप्रिया जी, पूरा देश ये समझ रहा है, इसलिए आज समझने समझाने का विषय नहीं, आज अनुभव करने का विषय है, आज अनुभव करने का विषय है।
मैं इसका जवाब देना चाहती हूँ। बिल्कुल, आपने अच्छे सवाल पूछे हैं, मैं उसका जवाब देना चाहती हूँ।
और फिर मैं एक बात कह रहा हूं, आपने जो बात कही, आपने यदि यह कहा कि सिख दलित हो सकता है तो यह सिख धर्म का अपमान है, मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या गुरुओं का कोई बंदा ऊंचा या नीचा हो सकता? बोलिए हां या ना।
आप एक दलित मुख्यमंत्री बनाकर दिखाइए, फिर मुझसे बात करिएगा। दलित विरोधी मानसिकता खत्म करिए भाजपा में। प्रीति जी, मैं इस बात का जवाब देना चाहती हूँ जो इन्होंने मुझसे सवाल पूछा।
हम्म जवाब दीजिए।
अगर मेरी आपकी परमिशन हो तो मैं इसका जवाब देना चाहती हूँ।
हम्म
जी हाँ, सुधांशु जी, आपसे मैं ये उम्मीद नहीं करती थी क्योंकि आप अच्छी तरह से जानते हैं कि आप ही के पूर्व के नेता सत्यपाल मलिक जी और राजनाथ सिंह जी इस बारे में क्या सोचते थे और उनका क्या मत था। उनको लगता था किसानों के साथ गलत हो रहा है, लगातार उन्होंने इस बारे में पैरवी भी करी, बोले भी। आज राजनाथ सिंह जी भी खुश होंगे, ये आप जानते हैं अच्छी तरह से। आप आज कुछ कह लीजिए यहां पर आकर, मुझे आपकी मजबूरी पता है। केरला में 80% क्रॉप कमर्शियल क्रॉप होती है, मसाले उगाए जाते हैं वहां पर, इसलिए एमएसपी का होना या ना होना या मंडियों का होना या ना होना बेमानी है। और आपको पता है पंजाब में यह कानून कौन लाया था जिसको इंप्लीमेंट हमने नहीं किया? कौन लाया था? आपकी और अकालियों की जुली मिली जुली सरकार। और उस टाइम पर लाई थी जब कांग्रेस के एमएलए को हाउस से बाहर कर दिया गया था मार्शल्स के द्वारा। यह आपके द्वारा लाया हुआ कानून है कि सजा होगी, हमने तो उसको इंप्लीमेंट नहीं किया, यह मैं आपको बताना चाहती हूं।
हम्म
आपने 2022 फरवरी तक किसानों की आय दुगनी करने का वादा किया था, आज किसानों की औसत आय
सुप्रिया, समय की कमी है, एक जवाब छोटा सा ले लेते हैं आपकी इन बातों पर सुधांशु जी का।
अब मैं एक पंक्ति में एक पंक्ति में उत्तर दे देता हूं प्रीति जी, एक पंक्ति में, ज्यादा नहीं लूंगा, बस एक पंक्ति।
हाँ।
सुप्रिया जी को मैं धन्यवाद देता हूं, उन्होंने यह स्वीकार किया कि केरल, हाँ अरे भाई अब अपने अपने टर्न पे बोलिए।
सत्ताईस रुपया प्रतिदिन आज किसानों की आय है, उसके बारे में कुछ बोलिएगा आप?
हाँ मैं बोल रहा हूं, आपकी दोनों बातों को उत्तर दे रहा हूं।
सत्ताईस रुपया प्रतिदिन किसानों की आय है, चौहत्तर हजार कर।
मैं सुप्रिया जी को इस बात के लिए धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने यह स्वीकार किया कि केरल में मंडी की कोई आवश्यकता नहीं है। इसका अर्थ यह हुआ कि देश के भिन्न भिन्न अंचलों में किसानों की आवश्यकता भिन्न भिन्न है, सारे किसानों को एक तराजू पर नहीं तोल सकते। दूसरी बात, यह कह रही है कानून अकाली सरकार में आया था। सुप्रिया जी, मुख्यमंत्री बदल सकते हैं, कानून नहीं बदल सकते। सारा देश ये समझ रहा है, इतना भोला कोई नहीं है कि रातों रात मुख्यमंत्री बदल दिया जाएगा। कानून बदलने के लिए दुहाई दी जाएगी कि 10 साल से जिसकी सरकार है वो कह रहा है कि पिछली सरकार के जमाने का कानून है। यह किसानों के प्रति आपकी सम्मान और संवेदना का जीता जागता उदाहरण है।
हम्म अनुराग भदौरिया से मैं इस पर एक छोटा सा कमेंट चाहती हूँ। अनुराग, मुझे ब्रेक पर जाना है।
प्रीति जी,
हाँ
देखिए, कमाल की बात यह है भारतीय जनता पार्टी की कि वो केरल की बात करेगी, पंजाब की बात करेगी, लेकिन उत्तर प्रदेश की बात नहीं करेगी। जहाँ उनकी सरकार है वहाँ कोई बात, मध्य प्रदेश की बात नहीं करेगी। मैं बार बार पूछ रहा हूँ, उत्तर प्रदेश से गृह राज्य मंत्री आते हैं, बिल्कुल सही कह रहे थे साथी कि यहाँ डीजी तमाम पूरे देश के आए हैं, वो गृह राज्य मंत्री जिस जिसपे 120 बी का मुकदमा है और रोंदने का उसके बेटे पे आरोप है किसानों को, वो यहाँ सलामी ले रहा है और आप कह रहे हो मैं बहुत दुखी हूँ किसानों की, यहाँ पे इतने मैं किसान किसान बिल वापस ले रहा हूँ, बड़ा भावुक हूँ। तो सुधांशु जी बताइए ना इस मंच के माध्यम से, तो ऐसा ऐसा जो ऐसा व्यक्ति जो अपने आप को गुंडा कहलाना ज्यादा पसंद करता है कि मैं गुंडा बड़ा हूं, मंत्री पद मेरे लिए छोटा है, तो ऐसे मंत्री को नहीं हटाने में आपकी क्या मजबूरी है? इसलिए क्योंकि आपको किसी के मरने का कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि किसानों को रोंदा है, रोदने दो, किसानों को ही तो रोंदा है, कोई आपके पूंजीपति को थोड़ी रोंदा है, क्योंकि आप तो पूंजीपति की सरकार है, किसानों को रोंदना है तो रोंद दो। हम आएंगे सुबह एक दिन बोलेंगे बड़ा तकलीफ है और हम किसान बिल वापस करते हैं, 700 किसान मर गए तो मर गए, कोई बात नहीं, वो तो मरते ही रहते हैं क्योंकि वो तो मवाली हैं, आतंकवादी हैं, उनको तो आपने चोर डकैत बोल दिया, मरने दो। आप आराम से चद्दर तान के एसी कमरे में सोते रहे, वो बेचारा किसान वहां पे कील कांटे उसके रास्ते में बिछा के ठंड में ठिठुरता रहा, गर्मियों में वहां, वहां पे गर्मी में तड़पता रहा, बारिश में वो भीगता रहा, कोई चिंता आपको नहीं आई। कैसे निष्ठुर और निर्दयी हो सकते हो सिर्फ सत्ता पाने के लिए? आज आपको याद आ गया, आपको लगा कि आपकी सरकार जा रही है तो मैं किसान कानून वापस लेता हूं। अरे भैया, सब चीज के लिए अध्यादेश आता है, आप कहते थे आज अध्यादेश आएगा किसान
अनुराग भदौरिया, आपने बहुत सारे सवाल उठा दिए, अब उनका जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं।
क्यों नहीं बोला आपने?
सुधांशु जी जवाब दीजिए, जब आपको लगा कि सत्ता हाथ से निकल सकती है तो आप लोगों ने यह फैसला कर लिया, विपक्ष बार बार इस बात को उठा रहा है।
देखिए, मैं एक बात कहना चाहता हूं पूरी विनम्रता के साथ, बड़े अनेक प्रकार की मुद्राएं बनाकर बोला भदौरिया जी ने, परंतु मैं एक बात कहना चाहता हूं, हमारी संवेदना सबके लिए समान है, उन किसानों के लिए भी जो कुचल कर मारे गए और उन लोगों के लिए भी जो लाठियों से पीट पीट कर मारे गए।
यही सही है, मुद्राएं क्यों, यही सच है। हाँ। हाँ। और गए उनके घर, उनके घर गए, उनके घर गए, उनके घर गए, कौन मंत्री गया, कौन एक भी मंत्री घर गया भैया, एक कोई चीफ मिनिस्टर गए।
हमने भेदभाव नहीं किया है, भेदभाव दूसरों ने किया है जिन्होंने यह कहा कि जो लाठी से पीट पीट कर मारे गए उनके खिलाफ मुकदमा नहीं दर्ज होना चाहिए।